हेलो एवरीवन, आज हम कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी चैप्टर में exercise 5.1 के क्वेश्चन नंबर 26 एंड उसके आगे क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 तक जो था हमने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया था, ये हमारा लास्ट यहाँ तक कवर हो गया था। तो चलिए 26 से कवर करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 दे के रखा है हमारे पास कि f x equal to k cos x divide by pi minus two x for x not equal to pi by two and three for x equal to pi by two. और हमें बताना किस पे है, हमें बताना है x equal to pi by two पे। देखो ऐसे ही क्वेश्चंस जो हैं वो हमारे बोर्ड्स में आते हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको। तो पाई बाई टू पे हमारे पास बताना है कि at x equal to pi by two ये फंक्शन जो है हमारा वो डिफाइंड है कि नहीं है, ओके, मतलब सॉरी कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो सबसे पहला काम क्या होगा हमारे पास, फंक्शनल वैल्यू निकालना, f of pi by two, f of pi by two. तो एफ पाई बाई टू पे कितना होगा हमारे पास, थ्री, यानी कि फंक्शनल वैल्यू तो उस पर कितने के बराबर है, थ्री के बराबर है। दूसरा काम क्या होता है हमारा, दूसरा काम होता है लिमिट निकालना। तो limit x tending to pi by two f x हमें निकालना है। तो अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। एक निकालते हैं L H L, L H L at x equal to pi by two, ठीक है, और इधर निकालेंगे क्या, R H L at x equal to pi by two, okay. अब L H L at x equal to pi by two, इसका मतलब क्या हुआ कि दिस हम लोग इस इस लिमिट को निकालना है, limit x tending to pi by two minus f x निकालना है, okay, limit x tending to pi by two minus f x. और इधर से क्या निकालना है हमें, limit x tending to pi by two और प्लस एफ एक्स निकालना है, आर एच एल हो जाएगा पाई बाई टू पे। अच्छा, अगर एच के टर्म्स में लिखें हम इसको, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, limit h tending to zero, pi by two minus चाहिए हमें, तो pi by two minus h हो जाएगा, पाई बाई टू से छोटा चाहिए तो उसमें से एच को घटाना पड़ेगा, and here it will be limit h tending to zero f of कितना हो जाएगा हमारे पास, पाई बाई टू और प्लस कितना, एच, ओके। अब चलिए पाई बाई टू के लिए तो डेफिनेशन जो है हमारे पास वो कितना है, थ्री है, लेकिन पाई बाई टू नहीं है। पाई बाई टू नहीं है इसका मतलब क्या हुआ कि पाई बाई टू से पहले और बाद में दोनों के लिए डेफिनेशन वही है हमारा। अगर इसको पाई बाई टू रखा जाए तो यहाँ पे तो थ्री है हमारे पास, ठीक है। अब इसके आगे भी हमारे पास यही है k cos x divide by pi minus two x, और इससे पहले भी हमारे पास यही है k cos x divide by pi minus two x, ठीक है। तो इसको यूज़ करते हैं हम लोग k cos x divide by pi minus two x. तो this is equal to limit h tending to zero k cos x, k cos x, k cos x का मतलब कितना हो गया हमारे पास, k cos pi by two minus h whole divide by कितना, पाई माइनस टू एक्स, यानी कि two times pi by two minus h, this is equal to limit h tending to zero, cos pi by two minus theta कितना होता है, साइन थीटा, तो हम इसको लिख सकते हैं के साइन एच और होल डिवाइड बाई, नीचे में अगर लिखा जाए तो पाई और माइनस कितना आ जाएगा हमारे पास, माइनस टू से टू कटा गया हमारे पास, तो माइनस का पाई आ जाएगा, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस का टू एच। ओके, तो माइनस पाई से प्लस पाई हमारा चला गया, ये बन गया हमारे पास this is equal to limit h tending to zero k sine h या फिर के by two sine h by h. अब साइन एच बाई एच अगर एच जीरो को टेंड कर रहा है तो ये किसको टेंड कर जाएगा आपका, वन को टेंड कर जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका लेफ्ट हैंड लिमिट तो किसके बराबर आ जाएगा, के बाई टू के बराबर। आपका जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो तो आपका किसके बराबर आ गया, के बाई टू के बराबर। ओके, चलिए राइट हैंड लिमिट निकाल लेते हैं। तो राइट हैंड लिमिट निकालने के लिए हमारे पास कितना हो जाएगा, limit h tending to zero k cos k cos x यानी कि पाई बाई टू और plus h pi by two plus h whole divide by pi minus का टू एक्स यानी कि pi minus two times pi by two plus h. This will be equal to limit h tending to zero cos, cos pi, pi by two plus theta कितना होता है, माइनस का साइन थीटा, माइनस का साइन थीटा, तो माइनस के साइन एच हो जाएगा हमारे पास, और नीचे में कितना आ जाएगा, पाई माइनस पाई और प्लस का नहीं, माइनस का टू एच, माइनस का टू एच। तो पाई से पाई चला गया आपका, इस माइनस से ये माइनस अगेन चला जाएगा, तो this will be equal to limit h tending to zero k by two, again आपका साइन एच बाई एच आ गया। अब साइन एच बाई एच फिर से आपका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो ये अगेन कितना आ गया आपका, के बाई टू। तो इसका मतलब ये है कि लिमिट तो एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। इधर से भी के बाई टू आ गया हमारे पास, एल एच एल भी के बाई टू आ गया, आर एच एल भी के बाई टू आ गया हमारे पास। तो हेंस जो हमारा लिमिट है कितना, limit extending to pi by two जो होगा हमारे पास, pi by two f x, this will be equal to what, k by k by two. Okay, अब ये के बाई टू होगा हमारे पास, ये के बाई टू हो गया, तो उसके बाद हमें क्या करना है नेक्स्ट, कि जो फंक्शनल वैल्यू है उसके बराबर होना चाहिए ये चीज़, ठीक है। For function to be continuous लिख देते हैं ऐसे, for for function to be continuous at x equal to pi by two, at x equal to pi by two. अगर पाई बाई टू पे फंक्शन को कंटिन्यूअस होना चाहिए तो जो लिमिटिंग वैल्यू है, तो limit x tending to pi by two f x should be equal to what, functional value, यानी कि f of pi by two. That implies, that implies limiting value कितना है हमारे पास, के बाई टू है, और फंक्शनल वैल्यू कितना दे के रखा था, थ्री दे के रखा था, तो हमारे पास यहाँ से के का वैल्यू कितना आ गया, के का वैल्यू आ जाएगा सिक्स। यानी कि के का वैल्यू अगर हम लोग सिक्स रखते हैं तो ये फंक्शन जो होगा हमारे पास वो किस पे कंटिन्यूअस हो जाएगा, पाई बाई टू पे फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा। ठीक है, यही पूछ रहा था कि के का आखिर क्या वैल्यू रखें ताकि ये फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस हो जाए। तो के का क्या वैल्यू आ गया हमारा, के का वैल्यू आ गया सिक्स, सिक्स पे ये फंक्शन जो होगा वो कंटिन्यूअस हो जाएगा। ओके, चलिए आते हैं अगले पॉइंट, अगले, अगले क्वेश्चन पे। Question number twenty seven, f x equal to k x square. Question number twenty seven, f x equal to k x square है और थ्री है, थ्री है for x less than equal to two and this one फिर एक्स ग्रेटर देन टू, एट किस पे चाहिए हमें, at x equal to two पे हमें चाहिए कि टू पे फंक्शन कंटिन्यूअस हो, उसके लिए के का वैल्यू पता करना है। सब में यही है ना, अच्छा सब में यही है। ओके, के का वैल्यू पता करना है कि फंक्शन जो है वो क्या हो जाए हमारा, कंटिन्यूअस हो जाए किस पे, टू पे। ओके, तो टू की बातें कर रहे हैं तो एफ ऑफ टू कितना होगा हमारे पास, फंक्शनल वैल्यू कितना के बराबर होगा हमारे पास, एफ ऑफ टू। तो एफ ऑफ टू तो यहाँ से आएगा हमारे पास, इक्वलिटी यहाँ पे होल्ड कर रहा है हमारे पास, तो कितना जाएगा हमारे पास, के टाइम्स टू का square, that is equal to four k. तो ये तो फंक्शनल वैल्यू हो गया हमारे पास। लिमिटिंग वैल्यू, तो limit x tending to two f of x, limiting value निकालने के लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एल एच एल और आर एच एल दोनों लेना पड़ेगा। देखो यहाँ पे लेना हमारे ज़रूरी है, रीज़न ये है कि टू पे अपना फंक्शन डेफिनेशन चेंज कर रहा है, ठीक है ना। चलिए आ जाते हैं, तो L H L at x equal to two, ठीक है, और R H L at x equal to two. तो L H L at x equal to two कितना हो जाएगा हमारे पास, this will be limit x tending to two minus f of x and this will be equal to, this will be equal to limit h tending to 0 f of कितना आ जाएगा हमारे पास, f of two minus h. अब f of two minus h हो गया हमारे पास, तो this will limit h tending to zero. Two minus के लिए डेफिनेशन देखते हैं कि टू माइनस के लिए हमारा डेफिनेशन क्या है। तो देखो टू माइनस के लिए अगेन डेफिनेशन कौन काम करेगा, ये वाला करेगा हमारे पास, तो रख देते हैं वहाँ से उठा के, कितना है के एक्स स्क्वायर, यानी क्या जाएगा हमारे पास, this one will be k times x square, यानी कि टू माइनस एच का कितना होल स्क्वायर। ओके, तो this will be equal to limit h tending to zero k times four plus h square और माइनस कितना फोर एच, ये बनेगा हमारे पास। अब एच जीरो को अगर टेंड कर रहा है आपका, चलो इसको थोड़ा सा ओपन कर लो आप, limit h tending to zero four k plus four h square minus four k h. अब एच अगर आपका जीरो को टेंड कर रहा है तो ये भी जीरो और ये भी जीरो, तो बचेगा कितना आपका यहाँ से फोर के, यहाँ से आपका बच जाएगा कितना फोर के। ओके, तो लेफ्ट हैंड लिमिट हो गया आपका। राइट हैंड लिमिट की बात कर लेते हैं, तो this will be equal to limit x tending to two plus f x, this in turn will be equal to limit h tending to zero f of कितना टू प्लस एच। टू से आगे की बात कर रहे हैं तो टू से आगे के लिए डेफिनेशन जो है हमारे पास वो ये वाला होगा, ये वाला डेफिनेशन टू से आगे के लिए, तो सीधे सीधे कितना है हमारे पास थ्री है, ठीक है। तो this is equal to limit h tending to three, वो तो सबके लिए थ्री हो जाएगा, और इस पे हमारे पास लिमिट एच को जी-, जीरो को टेंड करे चाहे किसी को भी टेंड करे, हमारा लिमिट जो है वो किसके बराबर आएगा, थ्री के बराबर आएगा। ओके, तो अगर फंक्शन को कंटिन्यूअस होना है किस पे, at x equal to two पे था ना, टू पे अगर फंक्शन को कंटिन्यूअस होना चाहिए, होना है तो L H L, R H L और जो हमारा फंक्शनल वैल्यू है, फंक्शनल वैल्यू है वो तीनों क्या होना चाहिए हमारे पास, बराबर होना चाहिए। तो since, since function is continuous, function is continuous, इसलिए जो हमारा फोर के होगा, four k should be equal to, मतलब ऐसे लिख लेते हैं कि limit x tending to two f x should be equal to f of two, और लिमिट के एग्जिस्ट करने के लिए हमारा, लिमिट के एग्जिस्ट करने के लिए L H L at x equal to two should be equal to R H L at x equal to two. L H L कितना था हमारे पास, फोर के आया है, या इधर से फोर के आया है और इधर से कितना आया है हमारे पास, थ्री आया है, तो के का वैल्यू कितना हो जाएगा, that implies k equal to three by four. तो अगर के का वैल्यू हम लोग थ्री बाई फोर रखेंगे तो ये जो फंक्शन हमारे पास गिवन फंक्शन था ये जो गिवन फंक्शन था वो कितने पे कंटिन्यूअस हो जाएगा हमारे पास, टू पे फंक्शन जो होगा वो कंटिन्यूअस हो जाएगा। ओके, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारे पास। इसका पीडीएफ जो है वो हम डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल देते हैं, तो आप पहले पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया करो, उससे ना आपको देखने में पढ़ने में थोड़ा आसानी होगा। ओके, चलो आ जाते हैं अगले पे। अगले क्वेश्चन ट्वेंटी एट पे के एक्स प्लस वन और cos x, k x plus one और कितना है cos x. K x plus one क्या है, किसके लिए है, x less than equal to pi के लिए है। ओके, और ये हमारे पास एक्स ग्रेटर देन पाई के लिए, तो डेफिनेटली पाई पे पूछ रहा होगा, पाई पे पूछ रहा है, ठीक है। तो पाई पे हमें चेक करना है कि पाई पे फंक्शन कंटिन्यूअस होगा कि नहीं है। तो एट एक्स इक्वल टू किस पे, पाई की बात करनी है हमें। तो पहला काम functional value, f of pi कितना होगा आपका, तो एफ ऑफ पाई जो होगा हमारे पास वो हो जाएगा, डेफिनेशन पाई के लिए ये वाला यूज करेंगे, पाई पे इक्वलिटी उसी में है हमारे पास, तो कितना जाएगा के इंटू पाई और प्लस वन। ओके, ये आ गया पाई पे। दूसरा लिमिटिंग वैल्यू, तो limit x tending to pi f of x जो होगा वो क्या होगा हमारे पास, तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, L H L at x equal to pi, ठीक है, और R H L at x equal to pi. L H L क्या होगा हमारे पास, एल एच एल हो जाएगा limit x tending to pi, sorry pi minus f of x and this will be equal to limit h tending to 0 f of pi minus h, this will be equal to limit h tending to 0 pi minus के लिए, यानी कि पाई से पहले के लिए डेफिनेशन देख लेते हैं। पाई से पहले के लिए डेफिनेशन अगेन हमारे पास कौन सा आएगा, यही आएगा, यानी कि के एक्स प्लस वन। तो के टाइम्स एक्स, एक्स की जगह पे कितना आ जाएगा हमारे पास, पाई माइनस का एच और प्लस कितना one. This will be equal to limit h tending to zero कितना हो जाएगा आपका, k pi minus k h plus one. H zero को टेंड कर रहा है तो ये वैल्यू किसके बराबर आ जाएगा, के पाई और प्लस वन के बराबर। तो ये आ गया आपका L H L. Left hand limit हमने निकाल लिया, राइट हैंड लिमिट की बात कर लेते हैं। तो this will be equal to Limit x tending to pi plus f x, this will be equal to limit h tending to zero f of pi plus h. अच्छा, पाई से आगे के लिए डेफिनेशन हमारे पास क्या है? पाई से आगे के लिए डेफिनेशन हमारे पास कॉस एक्स। ओके, तो इसका ले लेते हैं, यूज कर लेते हैं। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, cos of pi plus h, limit h tending to zero cos of कितना हो जाएगा हमारे पास, pi plus h. Cos pi plus theta जो होगा उसका फॉर्मूला लगा देते हैं हम लोग। तो this is equal to limit h tending to zero, cos pi plus theta कितना होगा आपका, थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएगा, कॉस में ही रहेगा, माइनस का कॉस थीटा हो जाएगा आपका, माइनस का कॉस एच हो जाएगा। अब एच जीरो को टेंड कर रहा है तो ये आपको किसको टेंड कर जाएगा, माइनस वन को, मतलब ये वन को टेंड करेगा और बाहर में एक माइनस लगा हुआ है तो this will be minus one. Okay, ये आ गया आपका एल एच एल, ये आ गया आपका आर एच एल। अब सिंस लिमिट एग्जिस्ट करता है तो दोनों बराबर होना चाहिए। Since, since limit exist, limit exist, अगर लिमिट एग्जिस्ट करता है तो L H L should be equal to, should be equal to R H L. That implies कि k into pi plus one जो होना चाहिए हमारे पास, this should be equal to minus का वन। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, के का वैल्यू, के का वैल्यू आ जाएगा माइनस टू अपॉन कितना, पाई। यानी कि इस फंक्शन के लिए अगर के का वैल्यू माइनस का टू बाई पाई होगा तो ये फंक्शन जो होगा वो आपका किस पे कंटिन्यूअस हो जाएगा, पाई पे कंटिन्यूअस हो जाएगा। ओके, चलिए I hope clear होगा सबको। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अ, question number twenty nine, k x plus one three x minus five, k x plus one three x minus five, x less than equal to five के लिए और एक्स ग्रेटर देन फाइव के लिए। This one is x less than equal to five and this one is x greater than five. और हमें क्या करना है, फाइव पे चेक करना है। चलिए आते हैं, किस पे करना है, at x equal to five पे। तो सबसे पहले functional value f of five तो फाइव पे डेफिनेशन कौन सा हमारा काम आएगा, ये वाला काम आएगा, क्योंकि फाइव पे इक्वलिटी यहीं पे लगा हुआ है हमारे पास। तो उसको देख के कितना आ जाएगा आपका फाइव के और प्लस कितना वन, ये आ गया आपका फंक्शनल वैल्यू। लिमिटिंग वैल्यू की बात करते हैं तो limit x tending to five f of x जो होगा आपका वो क्या होगा, तो L H L at x equal to five, R H L at x equal to five. L H L कितना हो जाएगा हमारे पास, L H L will be limit x tending to five minus f x, five minus f x, this will be equal to limit h tending to zero f of five minus h. Okay, this will be equal to limit h tending to zero. Five minus के लिए डेफिनेशन कौन सा है हमारे पास, फाइव माइनस के लिए यानी कि फाइव से पहले के लिए डेफिनेशन हमें कौन सा चूज करना पड़ेगा, ये वाला के x plus one, के टाइम्स एक्स यानी कि फाइव माइनस एच और प्लस कितना one. This is equal to limit h tending to zero कितना आ जाएगा आपका फाइव के माइनस फाइव एच प्लस वन। अब एच जीरो को टेंड कर रहा है तो ये वैल्यू किसके बराबर आ जाएगा आपका फाइव के प्लस वन। तो आपका यहाँ से एल एच एल निकल के आ गया कितना फाइव के plus one. R H L की बात करते हैं तो this will be limit x tending to five plus five plus f x, this is equal to five plus यानी कि लिमिट कितना h tending to zero, h tending to zero f of कितना आ जाएगा आपका five plus h, this will be equal to limit h tending to zero. तो फाइव प्लस के लिए, फाइव से आगे के लिए हमारा डेफिनेशन क्या था, फाइव के आगे के लिए डेफिनेशन जो है वो ये है थ्री एक्स माइनस फाइव, तो इसका यूज़ कर लेते हैं three x minus five, three times x, x की जगह पे कितना आ जाएगा आपका five plus h, three x minus five. Okay, this will be equal to limit h tending to zero, ये आ जाएगा fifteen plus three h minus five. अब ये एच जीरो को टेंड कर रहा है तो ये जीरो, तो फिफ्टीन माइनस फाइव कितना आ जाएगा हमारे पास टेन। ठीक है, तो ये आ गया आपका एल एच एल, ये आ गया आपका आर एच एल। तो सिंस लिमिट एग्जिस्ट करता है, सिंस लिमिट एग्जिस्ट, तो वही एल एच एल और आर एच एल बराबर होना चाहिए। तो five k plus one should be equal to what, ten, तो five k should be equal to nine k, तो के का वैल्यू कितना आना चाहिए हमारे पास यहाँ से नाइन बाई फाइव, यानी कि अब की बार के का वैल्यू अगर नाइन बाई फाइव होता है तो ये फंक्शन जो होगा वो कंटिन्यूअस होगा किस पे, at x equal to five पे। ओके, चलिए आते हैं अगले वाले पे। ये हो गया हमारा। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा find the values of a and b such that the function defined by this is a continuous function. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारे पास, f x equal to five for x less than equal to two, a x plus b for two to ten, a x plus b for two to ten and greater than equal to ten के लिए two to ten and for x greater than equal to ten के लिए कितना है ट्वेंटी वन। ओके, तो हमें क्या करना है, ए और बी का वैल्यू पता करना है ताकि ये फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस हो। तो देखो डिसकंटिन्यूअस ये कहाँ पे हो सकता है, डिसकंटिन्यूअस हो सकता है टू और टेन पे, ठीक है। तो पॉसिबल पॉइंट्स ऑफ डिसकंटिन्यूटी जो होगा हमारे पास यहाँ पे, possible points of, possible points of discontinuity जो होगा हमारे पास, discontinuity will be, will be x equal to two, x equal to two and x equal to five. ये दो पॉइंट्स जो होंगे हमारे पास वो पॉसिबल पॉइंट्स होंगे किसके, discontinue, sorry x equal to ten. Reason क्या है हमारे पास कि फंक्शन यहाँ पे डेफिनेशन चेंज कर रहा है, ठीक है, तो उसी पे चेक करेंगे हम लोग। तो पहले बात करते हैं एक्स इक्वल टू टू की, at x equal to two. तो पहले निकालते हैं functional value, f of two कितना होगा आपका, तो टू पे इक्वलिटी कहाँ पे है हमारे पास, यहाँ पे इक्वलिटी है, तो टू पे इक्वलिटी है, टू पे डेफिनेशन कितना है फाइव है, तो ये आ जाएगा आपका f of two equal to कितना फाइव, ठीक है। दूसरा limit x tending to two, f x निकालना है हमें, तो यहाँ से दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, L H L at x equal to two और R H L, sorry R H L at x equal to two. L H L कितना आ जाएगा आपका, this will be limit x tending to 2 minus f x, okay, this will be limit h tending to 0 f of 2 minus h, this will be equal to limit h tending to 0। 2 से पहले के लिए डेफिनेशन हमारे पास क्या था, अभी हमने देखा था 2 से पहले के लिए डेफिनेशन भी यही है, 5 ही है, तो कितना आ जाएगा उसकी जगह पे 5, इसके जगह पे हम लोग कितना रख देंगे 5 सिर्फ, तो 5 आएगा, तो लिमिटिंग वैल्यू हमारा कितना आ गया यहाँ से 5 आ गया। ओके, चलिए आते हैं आर एच एल पे, तो यहाँ से हमारे पास कितना आ जाएगा limit x tending to 2 plus f x, this will be equal to limit h tending to 0 f of 2 plus h. 2 से आगे के लिए डेफिनेशन कौन सा है हमारा, तो 2 से आगे के लिए जो डेफिनेशन है वो ये है a x plus b, a x plus b, तो this will be, this will be, uh, limit h tending to 0 a times x, x की जगह पे कितना आ जाएगा हमारे पास 2 प्लस एच, ए एक्स और प्लस कितना b, this will be limit h tending to 0, this will be two a plus a h और प्लस ए बी। अब एच जीरो को टेंड कर रहा है तो आपका कितना आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से आ जाएगा टू ए और प्लस कितना a b, two a plus a b. अब सिंस फंक्शन कंटिन्यूअस है, फंक्शन कंटिन्यूअस है तो 2 पे जो एल एच एल है और 2 पे जो आर एच एल है वो दोनों बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे लिख देंगे कि since, since function is, function is continuous at x equal to 2, इसलिए हमारे पास टू ए और प्लस ए बी जो होना चाहिए, two a plus a b जो होना चाहिए वो किसके बराबर होना चाहिए, 5 के बराबर। ये फर्स्ट इक्वेशन आ गया आपका, two a plus a b आएगा क्या, नहीं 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 sorry sorry sorry, two a plus b आएगा सिर्फ ना, ये बी होगा सिर्फ। तो टू ए प्लस बी का वैल्यू कितना आ गया हमारे पास, 5 आ गया। अब ये सिंस फंक्शन जो है हर जगह कंटिन्यूअस है, तो हर जगह कंटिन्यूअस है तो दूसरा जो है वो आपका x इक्वल टू 10, वहाँ पे भी हमें चेक करना पड़ेगा। तो चलिए करते हैं अगला x इक्वल टू 10 की बात करते हैं।
अगला बात करते हैं at x equal to ten. तो एक्स इक्वल टू टेन पे अगेन हमारे पास फंक्शनल वैल्यू पहले निकालेंगे, तो एफ ऑफ टेन कितना आ जाएगा हमारे पास, एफ ऑफ टेन इक्वलिटी कहाँ पे है, यहाँ पे है हमारे पास, तो ट्वेंटी वन हो जाएगा। F of ten equal to दूसरा, दूसरा निकालना है हमें limit x tending to ten f of x. Okay, तो यहाँ से दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं इसको, तो limit x tending to ten minus f x, ये क्या निकाल रहे हैं, एल एच एल निकाल रहे हैं। This will be equal to again limit h tending to zero, f of कितना आ जाएगा हमारे पास, टेन माइनस एच, तो this will be equal to limit h tending to zero f of ten minus h का मतलब कितना हुआ हमारे पास, टेन से पहले का डेफिनेशन जो था हमारे पास वो कितना था, टेन से पहले का जो डेफिनेशन है वो ये है ए एक्स प्लस बी, तो इसको यूज़ कर लेते हैं। ए एक्स यानी कि दिस और प्लस कितना बी। अब एच जीरो को टेंड करेगा तो ये किसको टेंड कर जाएगा हमारे पास, टेन ए और प्लस कितना बी। तो ये आपका एल एच एल निकल के आ गया। आर एच एल की बात कर लेते हैं, R H L at x equal to ten. Okay, तो this will be equal to limit x tending to ten plus f x, ten से आगे जाना है हमें, this will be limit h tending to zero f of कितना आ जाएगा आपका टेन प्लस कितना एच। अब टेन से आगे के लिए अगेन डेफिनेशन जो है हमारे पास वो कितना है, ट्वेंटी वन है, तो इसके जगह पैसे रख सकते हैं limit h tending to zero twenty one, और ट्वेंटी वन अगर है तो ये तो कांस्टेंट हो गया, तो एच किसी को भी टेंड करे वैल्यू तो आपका ट्वेंटी वन के बराबर ही होगा। अगेन जो फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है तो एल एच एल और आर एच एल दोनों बराबर होना चाहिए, तो लिख देते हैं कि since function is continuous, function is continuous, इसलिए जो हमारा टेन ए और प्लस बी जो होगा this will be twenty one, इसको हम लोग इक्वेशन टू बोल देते हैं। ठीक है, तो देखो एक आ गया था आपका पहले वाले से, एक आपका पहले वाले से आया था ये two a plus b equal to five, और एक आपका यहाँ से आ गया ten a plus b equal to twenty one. अब हमें ए और बी का वैल्यू बताना है तो इन दोनों का यूज़ कर लेते हैं। कितना था हमारे पास, टू ए प्लस बी का वैल्यू था हमारे पास फाइव, हमारे पास टू ए और प्लस बी का वैल्यू था कितना, फाइव, और यहाँ पे हमारे पास टेन ए और प्लस बी का वैल्यू जो है वो कितना दे के रखा है, ट्वेंटी वन। तो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, माइनस कर देते हैं। तो माइनस करेंगे तो ये तो चला गया आपका, यहाँ से आ जाएगा माइनस का एट ए और सोलह और पाँच इक्कीस, माइनस का सिक्सटीन हो जाएगा आपका। तो यहाँ से ए का वैल्यू कितना आ गया आपका, ए का वैल्यू आ गया टू, टू को डाल दो पहले वाले में तो कितना जाएगा, two times two four plus B, two times two plus B equal to five. तो यहाँ से आपका बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, बी का वैल्यू हो जाएगा वन। ओके, तो ये आपके दोनों वैल्यूज निकल गए, ए का वैल्यू टू और बी का वैल्यू वन। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी हो गया। अब इसके बाद thirty one, thirty two, thirty three, thirty four चारों के चारों सेम ही है, ठीक है, एक ही जैसे हैं, तो बस उसमें हम लोग कुछ करेंगे नहीं। देखो जैसे एक कर देते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात कर लेते हैं। तो देखो थर्टी वन क्या दे के रखा है हमारे पास, थर्टी वन दे के रखा है cos of x square, cos of x square. तो ये कॉम्पोजिशन है, किस किस फंक्शन का कॉम्पोजिशन है, मान लेते हैं कि एक एफ एक्स ले लिया कॉस एक्स, ठीक है, और एक जी एक्स है आपका, वो कितना है, एक्स स्क्वायर है। और जो कंपोजिशन ऑफ फंक्शन हमने आपको पढ़ाया था तो उसके हिसाब से पहले कौन आएगा हमारे पास, पहले जो होगा वो एक्स स्क्वायर वाला होगा, ठीक है, और दूसरा जो फंक्शन होगा वो आपका कितना होगा, कॉस एक्स वाला फंक्शन होगा, ठीक है। तो ये कंपोजिशन यानी कि एज ए होल हम लोग देखते हैं दोनों मशीन को एक साथ में, ठीक है। तो ये कंपोजिशन, कंपोजिशन है हमारे पास ये f x equal to cos x और g x equal to x square. तो हमने पहले एक थ्योरम पढ़ा था, यहाँ पे देखो, तो उसी थ्योरम को हम लोग ये करेंगे, लिखेंगे कि suppose f and g are real valued function, जहाँ पे कि वहाँ पे भी दोनों रियल वैल्यूड फंक्शन है, यानी कि रियल वैल्यूज़ के लिए डिफाइंड है हमारे पास। Such that fog is defined at c, f of g जो है हमारे पास, तो किसी भी सी पे, ये देखो जो हमारे पास ये दोनों फंक्शंस हैं कॉस एक्स, ये भी आपका एक्स बिलोंग्स टू are के लिए डिफाइंड है, आ, ये इसका जो डोमेन है वो भी क्या है, एक्स बिलोंग्स टू आर है, और यहाँ पे इसका भी जो डोमेन है वो एक्स बिलोंग्स टू आर है। ये एक्स के हर एक वैल्यू के लिए डिफाइंड है। यहाँ पे एक्स का क्या कोई भी ऐसा वैल्यू नहीं हो सकता जिसके लिए कि ये फंक्शन डिफाइंड नहीं है। तो ये भी आर के लिए डिफाइंड है हमारा, ये भी आर के लिए डिफाइंड है। ओके, फिर क्या आ रहा है हमारे पास कि if g is continuous at c, कोई भी सी पॉइंट लिया जाए, ठीक है, कोई भी सी पॉइंट लिया जाए, जैसे मान लेते हैं कि हम एक्स का वैल्यू टू ले लेते हैं, तो एक्स का वैल्यू टू पे ये कितना वैल्यू दे देगा, फोर दे देगा। जी एक्स जो होगा पहले वाले में अगर डालोगे एक्स का वैल्यू टू डालोगे तो यहाँ से बाहर कितना निकलेगा आपके पास, अगर आप यहाँ से ऐसे टू डाल रहे हो तो यहाँ से आपका बाहर कितना निकलेगा, फोर। अब ये फोर जो होगा वो इसके अंदर जाएगा। अब कॉस एक्स को तो किसी पे प्रॉब्लम है नहीं, कॉस एक्स तो डिफाइंड है किसके लिए, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक के लिए, यानी कि पूरे रियल नंबर्स के लिए डिफाइंड है। तो यहाँ से चाहे कुछ भी निकाल के दे, तो वही कह रहा है कि if g is defined at c, c है आपका ये, सी का काम ये कर रहा है, ठीक है, एंड, आ, ये आपका, हाँ ठीक है, ये आपका सी हो गया, ठीक है, और यहाँ से जो निकलेगा आपके पास वो कितना निकल जाएगा, सी स्क्वायर, सी स्क्वायर। अब सी स्क्वायर पे तो ये डिफाइंड होगा क्योंकि ये तो हर एक जगह पे डिफाइंड है ना, तो वही कह रहा है कि if g is defined at c and c f is defined at g c, मतलब जो निकल रहा है, जो प्रोडक्ट निकल रहा है जी से, उस पर अगर डिफाइंड है then fog is continuous at c. तो हम लोग इतना कुछ नहीं लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे कि since, since cos x is a continuous function, cos x is a continuous function, continuous function and x square is also a continuous function, also a continuous function, continuous function and given function, given function is composition of, given function is composition of two continuous function, two continuous function for every x belonging to R, hence, hence जो भी फंक्शन दिया होता है कितना, cos of x square is, is continuous, is continuous for every x belonging to R। ठीक है, ये क्या है, x के हर एक वैल्यू के लिए कंटिन्यूअस है। ठीक है, अब इसको हम लोग प्रूफ नहीं करेंगे, इस वाले को प्रूफ नहीं करेंगे, हम क्या कर देंगे, इसी तरीके से लिख देंगे। ओके, तो आपका ये जो, अ, थर्टी वन है इसको भी आप ऐसे लिख दो, थर्टी टू को भी ऐसे लिख दो, ठीक है, थर्टी थ्री को भी ऐसे ही लिख दो। बस आपको क्या करना है कि डिफाइन, मतलब कि पता कर लेना है कि कौन कौन सा फंक्शन है। देखो थर्टी टू की बात करें तो थर्टी टू में हमारे पास एफ एक्स कितना दे के रखा है, एफ एक्स दे के रखा है modulus of cos x, modulus of cos x. तो ये आपका किस किस का है, आ, एक है आपका, मान लेते हैं कि जी एक्स ले लेते हैं, जी एक्स ले लेते हैं कॉस एक्स, और एक फंक्शन एच एक्स ले लेते हैं, एच एक्स कितना, मॉडुलस ऑफ एक्स। ओके, तो मतलब एक जो पहला फंक्शन जो दे के रखा है वो आपका दे के रखा है कॉस एक्स, ठीक है, और यहाँ से ये दूसरा जो फंक्शन दे के रखा है, दूसरा वाला जो फंक्शन वो दे के रखा है मॉडुलस ऑफ एक्स, नहीं नहीं सॉरी, कॉस एक्स, हम्म, ठीक है, कॉस एक्स और मॉडुलस ऑफ एक्स, ये आपका कंपोजिशन है, ये एक पहले फंक्शन है और ये हमारा दूसरा फंक्शन है।
ओके, यहाँ से जो भी निकलेगा हमारे पास वो किसमें जाएगा, मॉडुलस ऑफ एक्स में जाएगा। तो कॉस एक्स जो होगा मॉडुलस ऑफ कॉस एक्स होगा हमारे पास। तो यहाँ पे भी अगेन देखो ये भी हमारे पास कंटिन्यूअस होता है हर एक के लिए, ये भी कंटिन्यूअस होता है हर एक के लिए, तो फिर से वापस वही चीज़ लिख देंगे हम लोग। आ, ये हमारे पास है थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री जो है हमारे पास थर्टी थ्री वो किसका है, एफ एक्स इक्वल टू कितना देख रखा है, sine of modulus of x. अब sine of modulus of x ये किस किस का कंपोजिशन है, देखो ये यहाँ पे अब की बार पहले वाला मॉडुलस ऑफ एक्स होगा और दूसरा वाला जो होगा हमारे पास वो कितना होगा, साइन एक्स होगा। ठीक है, I hope इसमें आ, कोई डाउट नहीं होगा कि ये कैसे, मतलब पहला वाला ये कैसे आ रहा है, क्योंकि देखो आप एक्स यहाँ से डालोगे, एक्स यहाँ से डालोगे तो यहाँ से बाहर कितना निकलेगा, मॉड ऑफ एक्स निकलेगा। अब एक्स की जगह पे, इनपुट की जगह पे कितना आ रहा है, मॉडुलस ऑफ एक्स आ रहा है ना, तो बाहर आपका यहाँ से कितना निकलेगा, साइन ऑफ मॉड एक्स निकलेगा। ओके, यहाँ पे देखो, यहाँ पे जब एक्स को आप डालोगे, एक्स को डालोगे तो बाहर कितना निकलेगा आपका, कॉस ऑफ एक्स, और इधर से जब डालोगे तो एक्स की जगह पे कॉस एक्स घुस रहा है तो बाहर कितना निकलेगा, मॉडुलस ऑफ कॉस एक्स। ठीक है, अगेन यहाँ पे भी हम लोग वही लिख देंगे कि ये किसका किसका कॉम्पोजिशन है, एक मॉड एक्स का कॉम्पोजिशन है और एक साइन एक्स का कॉम्पोजिशन है, दोनों कंटिन्यूअस होते हैं for every x belonging to R, इसलिए ये फंक्शन भी क्या होगा हमारा, कंटिन्यूअस होगा। अच्छा, ये थर्टी फोर की बात करें तो modulus of x minus modulus of x plus one, thirty four, तो थर्टी फोर जो है हमारा वो f x equal to modulus of x minus modulus of x minus one, x plus one, x plus one. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वैसे अब कंपोजिशन तो नहीं है, बट अगर आप इसको एच एक्स मान लो कि h x equal to modulus of x और जी एक्स इक्वल टू एक मान लो आप modulus of x plus one, modulus of x plus one, तो अलजेब्रा ऑफ कंटिन्यूटी से था हमारे पास। देखो ये भी कंटिन्यूअस है हर एक जगह के लिए, ये भी कंटिन्यूअस है हर एक जगह के लिए, तो दो फंक्शंस हैं कंटिन्यूअस हैं। ठीक है, तो दो फंक्शंस का जो यहाँ पे क्या है, देखो suppose f and g be two real function continuous at real number c, वो दोनों के दोनों हर एक जगह कंटिन्यूअस हैं, तो किसी भी सी पे आप निकालोगे तो कंटिन्यूअस होंगे। Then f plus g will be continuous at c, f minus g will be continuous at c, f into g will be continuous at c and f by g will be continuous at c. पिछले क्लास में हम अ, मतलब कि इसको रेफर कर रहे थे, लेकिन वहाँ से ये पेज गायब था हमारा, ठीक है, वो हम इसको डिलीट कर दिए थे। वो देखो हम इसको ये कर रहे थे कि अगर आपका the continuity of g implies continuity of one by g, जो हम सेक एक्स वाला कर रहे थे ना, बस हमारा नीचे वाला क्या होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। जो सेक एक्स के लिए वन अपॉन कॉस एक्स वाला हम जो कर रहे थे, तो उसमें पीछे आपको मतलब ले जाके रेफर कर रहे थे, लेकिन वो चीज़ यहाँ पे वहाँ पे गायब था। ठीक है, तो वो मेरे एक्चुअली पेज नंबर 157 और 150 इसमें दिया हुआ है हमारे पास, तो इस चीज़ को हम रेफर कर रहे थे। ओके, चलिए, तो हमारा ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया और आगे से हम लोग डिफरेंशिएबिलिटी करेंगे। एक्चुअली हम थोड़ा सा इसको धीरे धीरे करा रहे थे। रीज़न था कि इलेवेंथ क्लास का डिफ्रेंसिएशन जो था वो हमारा कवर नहीं हुआ था, तो हम पहले डिफ्रेंसिएशन को कवर कर रहे थे, डेरिवेटिव्स को, limits and derivatives chapter eleventh class का थर्टीन चैप्टर, तो वो अब हमारा कवर हो चुका है। तो अब हम लोग डिफरेंशिएबिलिटी पे थोड़ा तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। इसमें थोड़ा हम लोग धीरे धीरे जा रहे थे, रीज़न था उसको कवर करना था हमको पहले, उसको हम कवर कर चुके हैं। अब आप हम लोग डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ने के लिए तैयार हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्लास से हम लोग डिफरेंशिएबिलिटी शुरू करेंगे। Thank you.